आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं अतुल आप सभी का इस सेशन में स्वागत करता हूँ। और आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो स्पीड Time and distance का क्वेश्चन है, जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान करता है। और इस क्वेश्चन को हम कैसे विद इन फाइव सेकेंड में सॉल्व कर सकते हैं, ये मैं आज आपको बताने वाला हूँ, राइट। सो आप इस क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, मैं एक बार आपको पढ़ के बता देता हूँ कि ये क्वेश्चन क्या है और हम फिर मैं बाद में आपको बताऊंगा कि कैसे ये क्वेश्चन आप फाइव सेकेंड के अंदर सॉल्व कर सकते हैं। एक ट्रेन है जिसे चारबाग स्टेशन से गोंडा स्टेशन तक जाना है और सात किलोमीटर चलने के बाद में उसका एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे कि अब वो अपनी यूजुअल स्पीड के फाइव बाई सिक्स पार्ट से चलेगी, जिससे जो उसका यूजुअल टाइम था पहुंचने का उससे वो एक घंटे बारह मिनट लेट से पहुंचती है। लेकिन फिर ये कहा जा रहा है कि अगर ये एक्सीडेंट पचास किलोमीटर आगे हुआ होता तो इस कंडीशन में वो ट्रेन अपने यूजुअल टाइम से सिर्फ एक घंटे ही लेट पहुंचती। तो आपको ये बताना है कि ट्रेन की नॉर्मल स्पीड क्या है। तो आपको अगर मैं शॉर्ट ट्रिक की बात करूं तो आपको कुछ नहीं करना है इस क्वेश्चन में, आपको सिंपली क्या करना है कि जो आपका यूजुअल टाइम यहाँ पे दिया है फाइव बाई सिक्स जैसे दिया हुआ है, ठीक है, तो ये फाइव बाई सिक्स क्या है, ये यूजुअल टाइम का फाइव बाई सिक्स पार्ट, ठीक है। तो आपको सिंपली क्या करना है कि इसके बीच का आपको डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस कितने का आया है, एक का आया है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो टाइम दिया होगा पहले पहुंचने का और जो बाद का टाइम दिया होगा पहुंचने का, इनके बीच का डिफरेंस निकालना है, जो कि कितना है, ट्वेल्व है। तो एक रेशियो की वैल्यू बराबर किसके हो जाएगी, ट्वेल्व के बराबर। और आपको बताना है usual speed, means usual speed कितनी है, यहाँ पे छह है, तो छह रेशियो की वैल्यू बराबर किसके हो जाएगी, सेवेंटी टू के। और यही आपका।